ढाल या स्लोप। भौगोलिक दृष्टि से क्षैतिज रेखा के सहारे चट्टानों में बनने वाला कोण ढाल कहलाता है। कह रहा है क्षैतिज रेखा के सहारे चट्टान में जो कोण बनता है वही ढाल कहलाता है। क्षैतिज रेखा, क्षैतिज रेखा किसे कहते हैं पहले जान लीजिए। जैसे कोई तराजू का भार हो, तराजू की डंडी होती है, दोनों तरफ बाहर सामान डाला जाता है तो वह रेखा एक सीधी रेखा में आ जाती है, वही रेखा क्षैतिज रेखा कहलाती है। दूसरे शब्दों में किसी गेंद के ऊपर कोई छड़ी रख दी जाती है तो दोनों तरफ की छड़ी एक सीध में जब दिखाई देती है, किसी तरफ झुकी हुई नहीं होती है, तो उसे क्षैतिज रेखा कहते हैं। चट्टानों का भी कोण होता है। क्षैतिज रेखा के सहारे एक रेखा खींच दी जाती है और उस पर एक नब्बे डिग्री का कोण बनाता हुआ लंब डाल दिया जाता है। फिर देखा जाता है कि वह चट्टान इस क्षैतिज रेखा पर लंब के सहारे कितने डिग्री का कोण बना रही है, उस कोण को माप लिया जाता है, वही चट्टान का कोण कहलाता है। अब देखते हैं ढाल तथा उसके भाग। ये चट्टान है, स्थलाकृति है, इसमें ढाल दिखाई दे रहा है, ये ढाल है। अब इसमें कौन-कौन से भाग हैं ढाल में, इनकी समस्त विशेषताएं देखेंगे। ढाल यहाँ से यहाँ तक का भाग, यहाँ से यहाँ तक का भाग उत्तल ढाल, उत्तलता कहलाता है। ये उत्तल है। इस तरह इस तरह अगर रेखा खींची जाती है तो ये न उत्तल है न अवतल है, सरल रेखीय ढाल है। यदि इसका पेट ऊंचा होता है तो ये उत्तल हुआ, अगर ये अंदर की ओर झुका हुआ होता है तो यह अवतल हुआ, अर्थात ये ऊपर उठा हुआ है, ये उत्तल ढाल है। फिर मुक्त पृष्ठ है, उत्तल ढाल के नीचे एकदम सीधा ढाल होता है, यहाँ पर मलबा कभी भी रुकता नहीं है, इसीलिए इसे मुक्त पृष्ठ कहा जाता है। सरल रेखी ढाल, जैसा कि अभी बताया था, ये सरल रेखा की भांति ये दिखाई दे रहा है। ये भी सीधा होती है लेकिन एक सरल रेखा की भांति दिखाई देती है, ये लंबवत नहीं होती है, क्षैतिज होती है। तो ये सरल रेखी ढाल होता है, इसके अपेक्षा यहाँ ढाल कम होता है। अवतल ढाल, यहाँ पर ढाल एकदम अवतल हो जाता है।
यहाँ पर मलबा इत्यादि आ करके जमा होता रहता है। मुख्य रूप से चार प्रकार के ढाल हुए स्थलाकृति में: उत्तल ढाल, मुक्त पृष्ठ ढाल, सरल रेखी ढाल और अवतल ढाल। जैसा कि इसमें दिखाया गया था कि सरल रेखा, उत्तल, अवतल, तो यहाँ भी उत्तल ढाल, मुक्त पृष्ठ ढाल, सरल ढाल, फिर अवतल ढाल। इसे प्रतीक के रूप में यह दिखाया गया है कि उत्तल ढाल कर्ण के से थोड़ा ऊपर उठा हुआ होता है, मुक्त पृष्ठ सरल रेखा से भी थोड़ा खड़े हुई ढाल होता है। ये समकोण के एकदम विकर्ण की भांति होता है। ये अवतल ढाल का रूप हुआ, जैसा कि यहाँ बताया गया था। पर्वत में कहाँ कहाँ ये क्षेत्र होता है उत्तल ढाल वाला या उत्तलता? पर्वत का सबसे ऊपरी भाग में परीक्षा में पूछे जाते हैं कि उत्तल ढाल या उत्तलता पर्वत के किस भाग में होता है, तो यह पर्वत के सबसे ऊपरी भाग में उत्तलता होता है। उत्तलता के नीचे मुक्त पृष्ठ वाला होता है। मुक्त पृष्ठ एवं अवतल के मध्य सरल रेखी ढाल होता है और सबसे निचला भाग अवतल ढाल होता है। परीक्षाओं में अक्सर एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं कि इनको क्रम से बैठाइए। सब किसी पर्वत के सबसे ऊपरी सिरे से निचले भाग तक इस ढाल का क्रम बैठाइए। उत्तलता, मुक्त पृष्ठ, सरल रेखी ढाल, अवतल ढाल। प्रक्रम उत्तल ढाल पर या उत्तलता ढाल पर अपक्षय तथा मृदा सर्पण स्वतः होता रहता है। यहाँ पर अपक्षय तथा मृदा सर्पण, मिट्टी का खिसकाव स्वतः होता रहता है। अगला है मुक्त पृष्ठ पर ये नग्न चट्टान से युक्त होता है। यहाँ पर किसी प्रकार के मलबे का जमाव नहीं होता है। फिर सरल रेखी ढाल पर धीरे धीरे मलबा का जमाव होने लगता है। यहाँ केवल पतली परतें ही देखने को मिलती हैं। मलबा जमाव अधिक होता है अवतल ढाल पर। यहाँ पर सारा मलबा ला ला करके जमा होता रहता है। सबसे ज़्यादा जमाव अवतल ढाल के सहारे होता है। विश्व में कहाँ कहाँ इनके क्षेत्र पाए जाते हैं? तरुण कांग्लोमरेट पर्वतों में उत्तल ढाल देखने को मिलते हैं। मुक्त पृष्ठ ढाल सभी प्रकार के युवा पर्वतों में देखने को मिलेंगे। सरल रेखी ढाल आर्द्र एवं उपार्द्र क्षेत्रों में और अवतल प्रकार के ढाल सभी प्रकार के क्षेत्रों में, विश्व के सभी क्षेत्रों में देखने को मिल जाएंगे।